प्रणाम, नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका उस कार्यक्रम में जिसका नाम है हे प्रभु आनंददाता। और आज इस कार्यक्रम में एक और नए विषय के साथ हम आपके समक्ष हैं। और आज का विषय जो है वो एक महान दार्शनिक जो इसी भारत भूमि से रहे, हालांकि कर्मभूमि उनकी अमेरिका रही, काफ़ी लंबा वक्त उन्होंने अमेरिका में गुजारा, जिद्दू कृष्णमूर्ति उनका नाम है। और काफ़ी उन्होंने मन को झकझोरने वाली दार्शनिक चेतना के धरातल पर कही गई बातें मनुष्य के लिए छोड़ी हैं। और उनकी एक ऐसी ही पुस्तक है, हिंदी अनुवाद, जिसका ये कहता है, किताब का शीर्षक है ज्ञात से मुक्ति। जो नोन है, जो जाना पहचाना है, उससे मुक्त होना ही जिस सत्य की तलाश में मनुष्य रहता है, मनुष्य यानी वो मनुष्य जो जिज्ञासु है और जो जीवन के सार्थक अर्थ और भाव को समझना चाहता है, यानी वो अपने जीवन को एक दिशा देना चाहता है। अब यहाँ ज्ञात से मुक्ति का अर्थ क्या है? जितना मैं अपनी अल्प बुद्धि से समझ पाता हूँ, ज्ञात से मुक्ति का यही अर्थ है कि ज्ञात हमें जो कुछ भी है वो सब कुछ पास्ट है, अतीत है। जैसे हम होश संभालना शुरू करते हैं तो हमारे आसपास का परिवेश, हमारे माता-पिता हमसे कहते हैं आगे बढ़ना है, खूब पढ़ना है, आगे बढ़कर अपना जीवन बहुत संवारना है। ये देखो तुम्हारे ताऊ जी जो हैं उन्होंने बड़ी मेहनत की, वो फला अधिकारी हैं और उनका बहुत बड़ा घर है। ये अतीत है और प्रेरित करने के लिए भले ही हम भविष्य में झांकते हैं, लेकिन ये सब कुछ वो नॉलेज है जो हमें अतीत से ही मिलती है कि धन इकट्ठा करना चाहिए, खराब समय बोल कर नहीं आता, कभी भी कुछ भी घट सकता है, जीवन में सफल होने के लिए हमेशा सच बोलो ऐसा आवश्यक नहीं है, नाते रिश्तेदारों में निवेश करते रहना चाहिए, बहुत ज़रूरी है, व्यवहारिक संबंध रखो, कोई किसी का नहीं है भैया इस संसार में। ये सब कुछ हमारा अपना ज्ञान नहीं है। ये ज्ञान हमें देने वाले वो लोग हैं जो हमारे माता-पिता हैं, जो हमारे टीचर्स हैं, जो हमारे मित्र हैं और जो हमारा समाज है। लेकिन क्या इससे मुक्त हुआ जा सकता है? और इससे मुक्त होकर ही उस सत्य की तलाश की जाती है जिसका जिक्र हमारे विद्वान वक्ता इस कार्यक्रम में कई बार कहते हैं शंकराचार्य जी के माध्यम से कि आत्मा भी तुम हो, परमात्मा भी तुम हो, तो क्या अतीत, क्या वर्तमान, क्या भविष्य, न भूतो न भविष्यति। लेकिन ये सब कुछ बड़ा जटिल है, बहुत उलझता हुआ सा प्रतीत होता है जब हम ये बात कहते हैं कि मैं नोन से, फ्रीडम फ्रॉम नोन, ज्ञात से मुक्त हो जाऊं, जो जो कुछ मुझे मालूम है उससे मैं मुक्त हो जाऊं। ये ज्ञात ही तो डराता है, मेहनत नहीं करूंगा तो फंस जाऊंगा, वृद्धावस्था में साठ साल के बाद रिटायर होने के बाद कितने दिन जीवित रहूंगा और धन रहेगा कि नहीं रहेगा। तो इनसे मुक्ति ही क्या सही माध्यम है, और मुक्ति है तो कैसे हो, जानेंगे मानस मर्मज्ञ भगवत गीता के अध्येता प्रोफेसर सुरेंद्र बिहारी गोस्वामी जी से। प्रणाम कर रहा हूं गोस्वामी जी।
नमस्कार नमस्कार।
विषय आज हमने चुनने की कोशिश की है।
आज आपने
जी जी
विश्व के उन चुनिंदा दार्शनिकों में से एक जे कृष्णमूर्ति जी का दर्शन सामने रखा है, और ये दर्शन नहीं है, ये उनकी लोक कल्याण की चिंता है।
जी हम्म जी
लोक कल्याण की चिंता इसलिए है कि वो चाहते थे कि आदमी आधा अधूरा न रह जाए।
वाह।
एक बहुत सुंदर ईशावास्य उपनिषद में मंगलाचरण में एक बड़ी अच्छी बात कही है,
जी जी
पूर्णमिदम पूर्णात् पूर्णम, जो कहा गया है कि पूर्णमदः पूर्णमिदम पूर्णात् पूर्णम उदच्यते।
हाँ हाँ जी। हाँ हाँ पूर्ण हाँ
पूर्ण, एक व्यक्ति को परिपूर्ण होना चाहिए।
जी
एक व्यक्ति के जीवन का आधा भाग ज्ञात में बीत जाता है और आधा भाग जो उसे बिताना चाहिए था, जो विज्ञात है, उसकी तरफ जो उसे समझ दौड़ाना चाहिए था।
हम्म हम्म हाँ बिल्कुल ठीक।
ज्ञात भौतिकता का होता है, जो बाहरी यात्रा है वो ज्ञात की यात्रा है।
जी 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 वाह।
तो जितनी भी यात्रा आप बाहर की करेंगे वो ज्ञात है।
हाँ
ज्ञात आपकी स्मृति पटल पर आ जाएगा, जो चित्त से संबंधित होती है।
जी हाँ
जब ज्ञात स्मृति पटल पर आ जाएगा तो वो आपकी याद बन जाएगी।
हम्म
अब याद के दो भाग हो जाएंगे, अच्छी यादें और बुरी यादें।
तो बुरी याद है। हाँ
मतलब आपको वो घटना भी याद रहेगी जो सुखद है, आपको वो घटना भी याद रहेगी जो दुखद है।
हाँ जो दुखद है। हाँ
तो वो दोनों आपकी स्मृतियों में अंतर्द्वंद्व उपस्थित करते रहेगा और आप यादों में बंधे रहेंगे।
हम्म हम्म
देखिए, तीन प्रक्रिया होती है। एक याद बोलचाल में जिसे आप कहते हैं, जो आपकी स्मृति में होता है।
स्मृति में होती है।
एक स्मरण जो आपकी मृत्यु को सुधारता है।
स्मरण हाँ
स्मरण हमेशा पुण्य होता है, पुण्यमय स्मरण होता है।
हाँ
जब आपकी अंतर्चित्त की आत्मा बड़ी शुद्ध होती है तो आप स्मरण करते हैं अपने पूर्वजों का, अपने माता पिता का, ज्ञानोपदेश का, संतों का, ईश्वर का स्मरण आप करते हैं।
हम्म हम्म वाह।
वो स्मरण है। और हाँ, नहीं, अब सुमिरन दूसरी प्रक्रिया हो गई।
इसीलिए सुमिरन भी कहा गया प्रभु के नाम का। दूसरी चीज है। अच्छा,
सुमिरन जब स्मरण करने से आपके अंदर आर्द्रता आ जाती है और भक्तिमय हो जाते हैं आप, तो फिर सुमिरन करते हैं।
तब सुमिरन। आहा वाह वाह।
देखिए, ये शब्दों की प्रक्रियाएं हैं, शब्दों का खेल है, लेकिन वाक्य विन्यास के माध्यम से आप इस ज्ञात को समझने में आपको सरलता हो, इसलिए मैं ये वाक्य विन्यास आपको कर रहा हूँ।
जी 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 हम्म हम्म
तुलसी कहते हैं अपनी बात को कहते कहते कि राम नाम को कल्प तरु और कलि कल्याण निवास।
हम्म हम्म
परमात्मा का नाम कल्प वृक्ष की तरह है, कल्प वृक्ष की तरह, जो कलयुग में कल्याण के लिए स्थापित है। यहाँ पर नाम रूपी कल्प वृक्ष है।
जी। हम्म।
और जेहि सुमिरत भयो भांगते तुलसी तुलसीदास। अब यहाँ अनुप्रास की दो प्रक्रियाएं हैं, इसका आनंद कितना अच्छा होता है।
जी। जी।
ज्ञात और विज्ञात के बीच का भेद खत्म करेगा, ये दर्शन की सार्थकता है।
हाँ।
जेहि सुमिरत भयो भांगते, भांग का अर्थ होता है बावला होना।
हम्म। बावला होना।
भांग का शब्द का उपयोग अवधि में, हाँ, उसमें बावलापन, मतलब आप कुछ भी कर रहे हैं।
अच्छा, वो मादक पदार्थ भांग से आता है। हम्म।
तो तुलसी बावला थे, रत्नावली के लिए बावले थे, अपने जीवन दर्शन के लिए बावले थे, उनको कोई ठौर ठिकाना नहीं था इसलिए बावले थे, मदमस्त थे।
बावले थे, हाँ। बावले थे, हाँ। हम्म।
जो संसार के ज्ञात में रमा हुआ है वो भांग स्थिति में है, जो संसार के ज्ञात में लगा हुआ है वो भांग है।
अरे वाह, बहुत सुंदर सूत्र है, बहुत सुंदर सूत्र है, क्या बात, वाह वाह वाह।
आप समझिए मेरी बात। तो जय सुमिरत भयो भांगते तुलसी, यानी ये तुलसी, तुलसी का दास हो गया।
हम्म। आहा, अरे बहुत सुंदर कर दिया आपने सूत्र।
अब देखिए ये इस इस अनुप्रास के दो अर्थ हैं।
जी जी जी।
पिताश्री इसकी बहुत अच्छी मीमांसा करते थे।
हम्म।
मैंने उनसे पूछा यहाँ दो तुलसी क्यों हो गए, एक तुलसी हो गए।
हम्म। हम्म।
बोले वो तुलसी वो हैं जिन्हें वो ज्ञात है, जिन्हें हम जानते हैं, ये हमारा नाम तुलसी है, हम तुलसी हैं, हमारी पत्नी है, हमारे बच्चे हैं, हमारा परिवार है, हमारा घर है, हमारा ऐसा ठिकाना है, हमारी जीवन यात्रा है, ये भांग वाले तुलसी है।
हम्म। तुलसी है, हाँ। हम्म।
अब तुलसीदास कौन हो गए? तो उन्होंने कहा तू, तू से होते हैं तुरीयधारी, जो आत्मा को धारण करने वाले हैं, परमात्मा है।
अच्छा।
और तू तुरी का अर्थ होता है जो धनुष बाण धारण करते हैं।
अच्छा अच्छा।
ला का अर्थ होता है लक्ष्मण और सी का अर्थ होता है सीता।
हम्म।
तो जो राम, लक्ष्मण और सीता के दास हो गए, जो विज्ञात थे, उनके दास हो गए सुमिरन करने से।
विज्ञात है, हाँ। हाँ।
सुमिरन करने से बहुतेरे व्यक्तियों को हम अपने जीवन में जानते हैं, उनमें से कुछ को पहचानते हैं, पहचानने वाले लोगों को कुछ को समझते हैं, लेकिन समझने के बाद मानने की बारी भूल जाते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
मानते की प्रक्रिया पहुंचते पहुंचते वो मनन की प्रक्रियाओं में वो ज्ञात होकर के हमारे अंतर्चित्त में विद्यमान हो जाते हैं।
भूल जाते हैं।
संसार में हमारे दुखों का कारण हमारा ज्ञात के प्रति लगाव ही है।
ठीक कहा, बिल्कुल सही।
जब भी आप ज्ञात के प्रति लगाव रखेंगे, आपको ज्ञात कैसे होते हैं?
हम्म। हम्म।
आपको ज्ञात का एक और अर्थ आप समझ लीजिए, जहां आपका मन लग जाता है वो आपको ज्ञात हो जाता है। और मन का लगना आसक्ति है, मन का लगना आसक्ति है।
आ सकती है, हाँ, ठीक बात, आ सकती है, हाँ।
तो यहां पर वो ये बात कह रहे हैं कि तुम भौतिकता में यदि आसक्ति रखोगे अपनी और उसी में ही रमे रहोगे, तो तुम अपने आप को शरीर मानकर और संसार को जीवन मानकर यही सोचते सोचते चलोगे, तब स्मरण नहीं होगा।
हम्म।
अर्थात अंत समय में तुम्हारी बुद्धि में केवल वही दिखेंगे और ज्ञात ही कर्माशयन के लिए बाधा है।
हम्म, हम्म, हम्म।
जो आपके कर्म हैं, ध्यान रखिएगा, अध्यात्म कहता है आपको चूंकि अपने कर्मों का फल भोगना है, भोग है आपका शरीर, ये देह भोग का माध्यम है, आप भोगता है, ये शरीर भोगता है, लेकिन आत्मा तो साक्षी मात्र है ना, आत्मा नहीं भोगता करती।
हम्म। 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 जी जी, हाँ।
इस सूक्ष्म जीव को भोगना पड़ता है।
तो वो चाह रहे हैं कि तुम्हें कितनी चीज़ें ज्ञात है, तुम संसार की कितने उन प्रक्रियाओं में अपना मन रमा कर रखे हुए हो जो तुम्हें ज्ञात है।
हम्म। हम्म।
तुम्हें याद है कि पत्नी के साथ कब सुखद पल बीता था, तुम्हें याद है कब भाई के साथ हमने लड़ाई की थी।
हम्म।
मैंने आपको चर्चाओं में ये भी कहा था कि एक ऐसा यंत्र हमारे अंतर्चित्त में इनबिल्ट है जो हमारी अच्छाई और बुराई को अपने आप ही अंकित कर देता है हमको।
हम्म।
उसको जब हम धारण ही कर लेते हैं तो वो ज्ञात हो जाता है।
हम्म, हम्म,
मैंने विस्मृत करने के तथ्यों पर चर्चा की थी कि आप नित्य प्रति सोचिए कि क्या अच्छा हुआ है उसको परमात्मा की कृपा मानकर भूल जाइए, और क्या बुरा हुआ है उसके लिए क्षमा मांगिए अपने आप से कि मैंने गलत काम किया है, और दूसरे दिन वहां जाकर संबंधित जब भी मिले आपको, आप उससे वो कह के उसको विस्मृत कर दीजिए, क्योंकि वो आपकी स्मृति में ना रहे।
हम्म। हाँ। हाँ। हम्म।
हमारे जीवन में हमारे वो दुख के बिताए हुए पल, हमारे सुख के बिताए हुए पल सदैव हमारे रास्ते में एक पड़ाव बन के हमें रोक लेते हैं, और जीवन जहाँ रुक जाता है वहाँ बोझ बन जाता है।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए हमें पूर्ण होना है।
हम्म।
तो कृष्णमूर्ति चाहते हैं कि मनुष्य पूर्ण हो जाए। वो सीधा सीधा ये इंगित नहीं कर रहे हैं कि तुम उसको ध्यान करो, वो विज्ञात है।
हम्म।
श्रीमद् भागवत में एक सुंदर भावाटकी का वर्णन आता है।
जी।
भावाटकी कहते हैं जहां पर आपको दृष्टांत बनाकर समझाने का प्रयत्न किया जाता है।
अच्छा।
अत्यंत दानवीर हैं बहिर्षद, अत्यंत बहिर्षपद उनका नाम हो गया है, अत्यंत दानवीर है।
हम्म। हम्म।
उतने उन्होंने इतना दान किया कि विप्रों ने प्राप्त धन को नहीं ले जा पाए तो छोड़ दिया।
ये कोई राजा थे या ऋषि?
राजा थे, राजा बहिर्षद जो है राजा हुए, ये पृथु के वंश में हुए, इन्हीं के पुत्र प्रचेता हुए, उन्हीं प्रचेता के पुत्र दक्ष हुए।
राजा। हाँ जी। पृथु के वंश। हाँ। अच्छा, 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 जी, जी।
तो वो बर्षद जो हैं वो दस जो प्रचेता हैं वही गए कंडूषी जो हुए हैं, उनकी प्रमलोचना नामक अप्सरा से जो मारिशा नामक पुत्री हुई थी उनका विवाह प्रचेता से हुआ था, और उनके यहाँ दक्ष प्रजापति ने पुनर्जन्म लिया था।
हम्म।
फिर से एक जन्म तो वो अपना सर कटा चुके थे।
हम्म।
तो जो उनका नाम था प्राचीन बरही,
हम्म।
प्राचीन बरही भी एक उनका नाम था और बहिर्षद, बहिष्पद भी उनका नाम हो गया था।
हम्म।
तो वो अपनी दान और यज्ञों के लिए प्रसिद्ध थे।
जी।
अतुलित यज्ञ किया उन्होंने, हर प्रकार का यज्ञ कर लिया। तो उनके दान में दी हुई वस्तुओं को त्याग करके भी विप्र लोग गए, कितना उठाकर जाएं इतना दे दिया, उससे एक पहाड़ बन गया।
हम्म, हम्म।
वही पहाड़ अर्जुन को दिखाते हैं कौन? भगवान कृष्ण, इंद्रप्रस्थ के लिए धन प्राप्त करने के लिए वहां ले जाते हैं उस गुफा में, कहते हैं यहाँ धन ही धन है, ले लो।
अच्छा।
तो बोले वो बरिषद जो हुए हैं राजा, उनके समय का पड़ा हुआ धन है ये, उससे इंद्रप्रस्थ का निर्माण होता है।
हम्म। हम्म।
ध्यान करिए आप। तो उनको भावाटकी समझाते हैं, तो उनको वो यही बात कहते हैं कि एक ज्ञात है और एक उसका मित्र विज्ञात है।
हम्म।
ज्ञात मित्र जो है वो पुरंजनी के आवरण में आ जाता है, एक ऐसे महल में पहुंचता है जिसके दस दरवाजे हैं, दस दरवाजों के महल में पहुंचता है और वहां एक बड़ी रूपवती स्त्री उसको मिलती है जिसका नाम पुरंजनी है।
हम्म।
भावाटकी है, बड़े ध्यान से आप समझिए, आपके प्रश्न का उत्तर इसमें निहित है।
दृष्टांत है, ध्यान से सुनिए इसको।
हाँ, भावाटकी का बिल्कुल मूल अर्थ समझिए, क्योंकि यही समझाकर नारद ने उनको वैराग्य कर दिया था, विज्ञात से जोड़ दिया था।
जी। जी। जी।
तो वो उनको वो पुरंजनी उसको मिल जाती है, तो फिर वो जो ज्ञात होता है वो अपने मित्र विज्ञात को भूल जाता है।
हम्म।
किसमें रम जाता है? पुरंजनी में। और पुरंजनी के दस द्वारों की नगरी में वो रहते हैं, जहाँ पुरंजनी के साथ ग्यारह शीश का जो ग्यारह शीश वाला नाग हमेशा चलते रहता है।
पुरंजनी। हम्म।
उसके ग्यारह शीश हैं, वो विषधर चलते रहता है। उस पुरंजनी के उस महल का एक शत्रु है जिसका नाम जरा है, जिसका नाम जरा है।
हम्म हम्म। जरा।
और युद्ध में जरा ही ज्ञात को पराजित करके मृत्यु को प्राप्त करा देता है।
हम्म।
और फिर उसको याद आता है कि मेरा विज्ञात कहाँ गया, जब फिर से जन्म होता है।
हम्म हम्म।
यहाँ भाव ये है कि ज्ञात ही जीव है, वो पुरंजनी जो माया है वही बुद्धि है।
हम्म। वही।
ये दस द्वारों द्वारों की यही नगरी शरीर है। यहाँ पांच ज्ञानेंद्रियां, पांच कर्मेंद्रियां और मन, ये ग्यारह जो विषय हैं वो हमारे साथ विद्यमान रहते हैं और हम उस विज्ञात को भूल जाते हैं जो हमारा मित्र है, साक्षी है, तो हम संसार में रम जाते हैं।
हम्म। मित्र है। हम्म।
तो इस ज्ञात को विस्मृत करने का अर्थ होता है संसार को विस्मृत कर देना, इसका अभ्यास करना।
हम्म हम्म।
जब भी आप कुछ अच्छा कार्य करें भूल जाइए, जब भी आप कोई बुरा कार्य करें प्रायश्चित की गंगा में वहीं स्नान करिए और आगे निकलिए, रुकिए नहीं।
हम्म। आगे बढ़ जाइए।
सारा संसार रुका हुआ है, हर घर रुका हुआ है, हर व्यक्ति अपने ज्ञात प्रक्रियाओं में है। ध्यान रखिए, ज्ञात वर्तमान भी होता है, ज्ञात भूत भी होता है और ज्ञात भविष्य भी होता है।
<laughs> बहुत सुंदर बात आपने कही है।
तो हम जो है तीनों चीजों में रहते हैं ना।
जी जी। जी जी।
हमें वर्तमान ज्ञात है तो हम अपने भविष्य को ज्ञात कर रहे हैं।
हम्म।
भविष्यवाणी किसके लिए? ज्ञात के लिए।
ज्ञात के
भाई मुझे ये बनना है, मुझे ये चाहिए, मुझे वो प्राप्त करना है, ज्ञात के लिए क्या करेगा, हमारा क्या होगा, ये ये सारी प्रक्रियाएं जो है ज्ञात के लिए है।
भविष्य में भी झांक रहे हैं तो ज्ञात के लिए। ये पुत्र क्या करेगा? हाँ। शादी कब होगी? बीमार तो नहीं रहूंगा। हम्म।
तो ज्ञात जो है त्रिकाल में विद्यमान है और यही ज्ञात आपको भुक्त बना देता है और आप भोगते भोगते उसी ज्ञात को ग्रहण करते हैं और फिर से मुक्त नहीं हो पाते।
हम्म। ठीक बात।
मुक्त होना है तो ज्ञात को विस्मृत करिए और विज्ञात के साथ जुड़िए।
वाह वाह। बहुत सुंदर गीत मुझे स्मरण हुआ है, याद न जाए बीते दिनों की। आप देखिए ये ज्ञात कितना परेशान करता है। कुछ लोग प्यालों में डुबो लेते हैं, क्षमा कीजिएगा, कुछ लोग दुख में डूब जाते हैं, और कुछ लोग विस्मृति के नाम पर नाना प्रकार का स्वांग करने लेते हैं। मैं बहुत खुश हूँ, मुझे तो कोई चिंता ही नहीं है, मैंने चिंता करना छोड़ दिया, जब से फला साहब से दोस्ती टूटी मैंने दुनिया को अपने जूते की नोक पे रखना शुरू कर दिया। अरे भैया, ये सब बता रहा है कि आप ज्ञात से और ज़्यादा कनेक्टेड हैं। तो सर, क्या यात्रा गोस्वामी जी ज्ञात से अज्ञात की तरफ ही होनी चाहिए?
देखिए, ज्ञात यात्रा नहीं है।
हाँ।
ज्ञात तो आपके परिवेश में है, वो यात्रा नहीं है।
परिवेश में। हाँ।
यात्रा केवल विज्ञात के लिए होती है।
अज्ञात जिसको हम कहें।
हाँ, विज्ञात अज्ञात जो भी शब्द लगाएं आप, आप तो शून्य को देखिए, आपको जानना है आप कौन हैं, तो आप जानते किसको हैं जो आप हैं।
जी जी जी। अननोन। आहा, बहुत अच्छा सूत्र है, बहुत अच्छा सूत्र है।
आप जानते किसको हैं जो आप हैं, तो आप उसको जानते हैं कि मैं फलाने हूं और अननोन को नहीं जानते।
हैं आप जो हैं, अननोन को नहीं जानते आप। हाँ हाँ, कौन है?
अननोन कौन है? अननोन कौन है बता दे, मैं बोलत हूं सो को है। ये जो मैं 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 बोलने वाला है ये कौन है भाई, इसको जानो ना।
हाँ हाँ, वाह वाह, कौन है ये, कौन है? हाँ।
तो अब इसके लिए या तो आप लंबी यात्रा करो, लंबी यात्रा करो, या आप इसके लिए अनंत की यात्रा करो, अर्थात खुद में उसको ढूंढने का प्रयत्न करो।
हम्म हम्म प्रयत्न करो।
सारे प्रश्नों का समाधान आपके अंतर्चित्त में है।
हम्म हम्म हम्म
देखिए, जो लोग समस्या लेकर आए, बहुत ज़्यादा विश्लेषण मत करिए, उनकी समस्या को ध्यान से सुन लीजिए, समाधान उन्हीं की समस्या में ही है।
हम्म हम्म
अब कोई कहे कि भाई मेरा भाई लड़ता है, किसी ने अपनी समस्या बताई, मेरा भाई लड़ता है, तो यहाँ दो ही चीज़ें तो है ना, एक भाई है एक लड़ता है।
हम्म
तो लड़ता तो अकेला ही नहीं होगा ना, ताली तो दोनों हाथ से बज रही होगी ना।
ठीक बात है।
तो आपका प्रश्न उत्पन्न हो जाएगा क्यों लड़ता है।
हम्म
जहां से आपने प्रश्न उत्पन्न किया तो उसी समस्या में समाधान के आश्रय निकल जाएंगे आपको। समस्या वो भ्रम माया जाल है जो आपके मन के असंतुष्टि का प्रमाण है।
हम्म हम्म हम्म
तो आप ज्ञात परिवेश को करते हैं, ज्ञात शरीर को रखते हैं, ज्ञात शरीर के संबंधों को रखते हैं, ज्ञात शरीर के अर्जन को रखते हैं, लेकिन आप उस अज्ञात के प्रति नहीं जानते जो ज्ञात करने के लिए जिज्ञासु है।
हम्म वाह वाह।
तो आपकी जिज्ञासा जो है उस अज्ञात के लिए होनी चाहिए, आपकी तड़प उस अज्ञात के लिए होनी चाहिए।
हम्म
अच्छा, आप ध्यान रखिए, तड़प रहती है आपको। ये स्वप्न जो है आपके ज्ञात और अज्ञात, ज्ञात और विज्ञात, जिसको पुराणगत नाम विज्ञात है, विशिष्ट ज्ञान के द्वारा ही उसको प्राप्त किया जा सकता है, इसलिए विज्ञात है वो।
हम्म हम्म विज्ञात, हाँ, विज्ञात है।
पौराणिक नाम उसका विज्ञात है। ज्ञात और अज्ञात, अज्ञात यानी जिसको ज्ञात नहीं है, लेकिन विज्ञात अज्ञात नहीं है, विज्ञात अज्ञात नहीं है।
हम्म हम्म
तो विशिष्ट ज्ञान से आप उसको जान सकते हैं, विशिष्टावाद है यहाँ पर।
विशिष्ट ज्ञान से विज्ञात की प्राप्ति है। हाँ हाँ
दर्शन की बड़ी गूढ़ मीमांसा की है कृष्णमूर्ति जी ने, तो वो आपको बता रहे हैं पूर्णमदः पूर्णमिदं बनिए आप। वो सोहम की बात कर रहे हैं कि भाई आप ये तो जान गए कि मैं हूं, लेकिन वो है नहीं जान रहे हैं। और जब वो है जान जाएंगे तो आप जानेंगे कि जो वो है सो मैं हूं, जो वो है सो मैं हूं, फिर आप पूर्ण हो जाएंगे।
हाँ वही मैं हूँ। हाँ हाँ हाँ।
आप भास को याद मत रखिए आप, क्योंकि भास में आभास का तत्व होता है।
हम्म
जो विद्यमान है उसको याद रखिए आप, जो वास्तव में है।
हम्म कोई कौन सा चरित्र आप देखते हैं जो इस धरा पर उतरा हमारी सनातन परंपरा में? क्या ये कृष्ण थे जो ज्ञात से विज्ञात की तरफ बढ़े?
देखिए, हमारे यहाँ तो एक कहावत है, नर से नारायण का पथ हमारे यहाँ प्रचलित है, अपनी प्रक्रिया में है।
पहले आप एक बात समझ लें, हम लोग जड़ और चेतन के सम्मिश्रण से बने हुए हैं।
हम्म।
हमारी जड़ता ज्ञात है, लेकिन हमारा चेतन विज्ञात है।
हम्म। बहुत अच्छा बात है, बहुत बढ़िया, बिल्कुल ठीक।
आप एक बात समझ लें, लेकिन जो हमारे अवतरण सनातन संस्कृत में होते हैं वो केवल चेतन चेतन होते हैं।
हम्म।
तो चेतन जो है वो चूंकि प्रत्यक्ष विज्ञात है, इसलिए उसके ज्ञात का कोई तत्व उपस्थित नहीं रहता। आप मुझे कोई समाधि बता दीजिए जो कृष्ण की हो, आप मुझे कोई समाधि बता दीजिए जो राम की हो, ये अपनी कोई ऐसी उपस्थिति यहाँ आपको, आप इनकी पुण्यतिथियां नहीं मनाते, आप इनके अवतरण दिवस मनाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो जिनकी पुण्यतिथियां मनाते हैं वो विज्ञात पथ के पथिक थे
हम्म।
और उन्होंने विज्ञात का स्पर्श किया, उन्होंने विज्ञात का स्पर्श किया या विज्ञात के अंशभूत होकर उन्होंने अपनी जड़ता का त्याग किया।
हम्म। त्याग किया, हाँ।
वो तो चेतन चेतन है। कृष्ण और राम आपको विज्ञात के पथ पर चलने के लिए प्रेरित करते हैं। कृष्ण अर्जुन को गीता में यही समझाते हैं कि जो तू समझा रहा है ये सब ज्ञात है,
हम्म।
जो तू समझा रहा है ये सब ज्ञात है, लेकिन जो मैं तुम्हें दिखा रहा हूं वो विज्ञात है।
ओह, बहुत अच्छी बात है, वाह।
आप ध्यान रखिएगा, फलश्रुति ज्ञात है, भविष्य के प्रति आकर्षित करने के लिए फलश्रुति है, कर्म वर्तमान ज्ञात है और अतीत भूतकाले भूतशा, जो आप छोड़ आए हैं स्मृति में आपको ज्ञात है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये तीनों ही आपको कष्ट देंगे, ये तीनों ही आपको अनावश्यक श्रम कराएंगे।
ठीक बात। हम्म।
अर्थात आप वो श्रम कर रहे हैं, आप एक ऐसी जगह पर दौड़ रहे हैं जहां केवल आपके पैर फिसल रहे हैं, आप बढ़ नहीं रहे हैं, ज्ञात के पीछे दौड़ना कहलाता है।
बहुत सुंदर बात है। और इसी जी ठीक बात,
लेकिन जब आप दौड़ने लग जाएं और आप वास्तव में उस स्थान को छोड़ने लग जाएं तो आप समझ लीजिए अब आपकी यात्रा जो है ज्ञात को छोड़कर हो रही है। ज्ञात को छोड़ा बुद्ध ने, ज्ञात को छोड़ा महावीर ने, ज्ञात को छोड़ा विवेकानंद ने, ज्ञात को छोड़ा एकनाथ ने, ज्ञात को छोड़ा नामदेव ने, ज्ञात को छोड़ा शंकराचार्य ने।
बहुत अच्छी बात, बिल्कुल ठीक बात जी,
ज्ञात ही अपनी आयु की गणना करता है, ज्ञात ही अपने शरीर की विशेषताओं पर बात करता है, ज्ञात पर ही प्रभाव पड़ता है, क्रिया की प्रतिक्रिया देता है।
बात
ज्ञात क्रिया की प्रतिक्रिया कोई बहुत प्रिय है, मिल रहा है आपको, ज्ञात है, मेरा बाल सखा आ गया, आप कितने आतुर हो जाते हैं, वो आपको प्रतिक्रिया दे रहा है।
ठीक बात,
आसक्ति में आप बंधे हुए हैं। कोई शत्रु मिल रहा है अतीत का, आप कहते हैं अच्छा ये अब तक जीवित है, अब तक जीवित है, आपकी भाव भंगिमाएं बदल जाएगी।
बदल जाता,
ये ज्ञात ही आपको क्रिया की प्रतिक्रिया करवाता है। लेकिन जब आप ज्ञात से विस्मृत हो जाते हैं तो न क्रिया होती न प्रतिक्रिया होती, तब वहां आपका विशुद्ध कर्म होता है जिस जो आपके कर्माशयन का नाश करता है।
बिल्कुल ठीक बात। बहुत अच्छी बात आपने कही है। और ये प्रसंग एक बार पहले भी शायद हमने उल्लेख इसका किया है कि इन्हीं जे कृष्णमूर्ति से राज कपूर के पिता पृथ्वीराज कपूर एक बार एक एयरपोर्ट पर मिले और जैसा ज्ञात हमारे साथ चलता है हमेशा, तो उसी ज्ञात से संचालित पृथ्वीराज जी ने प्रणाम किया। जे कृष्णमूर्ति के दर्शन चिंतन से बहुत प्रभावित रहे वो। उन्होंने कहा, नमस्कार, मैं पृथ्वीराज कपूर। उन्होंने बड़े सहज बाल सुलभ प्रसन्नता से उनको देखा, बोला, जी नमस्कार, मैं आपको पहचानता नहीं हूँ। अब ठिठकने की बारी पृथ्वीराज जी की थी। उन्होंने कहा, ओहो हो, मैं राज कपूर फिल्म अभिनेता का पिता हूँ, मैं भी अभिनेता रहा हूँ। उन्होंने कहा, माफ़ कीजिएगा, मैं राज कपूर को भी नहीं जानता, क्योंकि दरअसल मैं फिल्में ही नहीं देखता हूँ। अब ठिठकने की और थोड़ा सा शर्मिंदगी में जाने की बारी पृथ्वीराज की थी। उन्होंने कहा, मैंने बहुत त्रुटिपूर्ण परिचय दिया, मैं सिर्फ पृथ्वीराज हूँ, बस अगर ये भी स्मरण में रहे या ना रहे, एक समझिए कि एक पथिक हूँ, चल रहा हूँ। तो ये जो विशेषण है, पत्रकार हूँ, धर्माचार्य हूँ, राजनेता हूँ, अधिकारी हूँ, पति हूँ, पिता हूँ, पुत्र हूँ, पत्नी हूँ, बहन हूँ, ये ज्ञात है, ये हमारे साथ चलता है। और कहीं जब इसको मान्यता नहीं मिलती है, पिता को पुत्र मान्यता नहीं देता, पिता फनफनाने लगता है, पुत्र को मान्यता पिता से नहीं मिलती तो पुत्र होने के बाद भी इतनी उपेक्षा, पिताजी आप जैसा पिता संसार में होगा नहीं। ज्ञात कष्ट देता है। और जिसको बहुत सुंदर नाम दिया हमारी आध्यात्मिक चेतना से प्रोफेसर गोस्वामी ने कि जो सुविज्ञात है वो जो कि विशिष्ट चेतना से प्राप्त होता है, वो मुक्त करता है इन सबसे। इसीलिए सन्यासी जब निकलता है तो जब आप उससे पूछते हैं आपका परिचय क्या है, तो कहता है इसकी क्या आवश्यकता है, मैं एक भगवाधारी कोपीनधारी सन्यासी हूं जो ढूंढ रहा है, प्रयास कर रहा है, सत्य के मार्ग पर निकला। क्या इतना पर्याप्त नहीं है कि मैं इंजीनियर था, मैं कहाँ से निकला था, मेरी माता कौन थी? ये ज्ञात से मुक्ति है। तो यात्रा ज्ञात से आरंभ तो नहीं होती है, ज्ञात दरअसल एक स्मृति है जो हमारे साथ चलती रहती है, लेकिन इसको बढ़ाना है, आगे बढ़ना है, अपने भीतर जाना है, जिसको बहुत अच्छा परिभाषित किया गोस्वामी जी ने कि पूर्ण होना है तो सुविज्ञात की तरफ चलना है। कोई टिप्पणी आप?
मैं एक अच्छी बात आपके प्रसंग में कर रहा था, आपने बड़ा सुंदर प्रसंग सुनाया। एक बात समझ लीजिए,
हम्म
ज्ञात में अहम होता है, ज्ञात आपको असहज करता है।
हम्म ठीक बात।
तो ज्ञात से मुक्ति का मुझे यही विधान ध्यान आया आपके इस घटना से। मुझे, मैं पिताश्री के, चूंकि उस घटना का मैं प्रत्यक्षदर्शी रहा, किसी राज्य के मुख्यमंत्री शपथ लेते ही पिताश्री के पास आए कि उनसे आशीर्वाद ले लें, तो उनके साथ लावा लश्कर सब आया।
हम्म
अब उन्हें मैं परिचित था, उनको मैं जानता था कि अमुक हैं ये, आते रहते हैं।
हम्म हम्म
तो वो आते ही जैसे ही मैंने दरवाज़ा खोला, उन्होंने कहा कि भाई गुरुजी जाग रहे हैं? मैंने कहा, मैं चरण सेवा कर रहा था, तो मैंने कहा अभी निद्रा की ओर हैं, बताएं आप। तो उन्होंने कहा मैं दर्शन करना चाहता हूँ। मैंने कहा ठीक। तो जाने लगे तो उन्होंने कहा उनसे कहना कि फलाने आए हैं मुख्यमंत्री वहाँ के।
मैं पिताश्री के पास गया। पिताश्री अपनी चेतना में थे उस समय। तो मैंने उनसे कहा, पिताजी मुख्यमंत्री फलाने आए हैं आपसे मिलने के लिए। मैंने उनका नाम बताया। पिताजी ने कहा, कौन आए हैं? बोले, मुख्यमंत्री फलाने आए हैं, उन्होंने कहा है। तो उन्होंने कहा, उनसे कहना कि मैं उन्हें नहीं जानता और मैं उनसे नहीं मिलूंगा।
हम्म।
तो मैं चलने लगा तो उन्होंने कहा, सुनो, ये पिता का आदेश है, तुम्हें ऐसे ही कहना है जैसे मैंने कहा है। <laughs> मैंने अपना संकोच तोड़ा, मैं वहाँ पहुँचा, मैंने उनको नमस्कार करते हुए कहा, पिताजी ने कहा है कि वो आपको नहीं जानते और वो आपसे नहीं मिल पाएंगे अभी।
हम्म।
उन्होंने कहा, अच्छा मेरा प्रणाम कहिए। चले गए वो, चले गए और मैं फिर सेवा में आ गया। एक पंद्रह बीस मिनट बाद वो फिर लौटे, फिर लौटे, फिर दरवाजे पर दस्तक हुई।
हम्म।
मैंने उनसे कहा कि कहिए मैं कैसे फिर आगमन हुआ आपका, पधारिए। उन्होंने कहा कि उनसे कहना कि फलाने आए हैं। उन्होंने अपना नाम बताया सहज भाव से, ये आए।
हम्म।
मैंने पिताजी से कहा वो इतना सुनना हुआ और वो बड़े आराम से आए, अरे वो आया हुआ है करके, और मिले और बैठे। ये ज्ञात तत्व जो है आप में अहम बना देता है।
ठीक बात है, बिल्कुल सही है,
आप एक दूसरे को यदि ज्ञात तत्व से जानते हैं तो जानते हैं, पहचानते हैं, समझते हैं, लेकिन मानते नहीं।
बिल्कुल बिल्कुल आपने ठीक कहा। और मुझे लगता है कि मैं अपनी अल्प बुद्धि से ये भी समझ पाया हूँ कि ज्ञात अहम का ही पर्याय नहीं है, ज्ञात दुख का भी पर्याय है। जीवन संगिनी ईश्वर ना करे किसी का साथ छोड़े, लेकिन घटता है। प्रियजन का बिछो तो ये भी ज्ञात है, कहाँ गई आज होती तो यहाँ घूमते, इस सुंदर पार्क में हम हाथ में हाथ डालकर कितनी लंबी यात्रा करते थे, कितना सुंदर दृश्य होता था। मित्र चला गया, अरे मित्र के साथ कितना सुखद। तो ज्ञात कई बार आपको ऐसी ऐसी गलियों में ले जाता है जो गलियां सुखद नहीं होती, चाहे वो अच्छी स्मृतियों की हो चाहे वो खराब स्मृतियों की हो। इनसे परे हो जाना, अनजान हो जाना, अपने ही संसार को एक अलग दृष्टि से देखना, उस पत्ती को जिसको आप रोज देखते हैं उस पर पड़ी शबनम की बूंद को आप रोज देखते हैं, किसी दिन ठिठक कर देखिए कितना विलक्षण दृश्य है। और उस भाव को अगर भीतर भर पाते हैं तो ये सुविज्ञात होना है। इसको जरा करके देखिए, प्रयोग देखिए। आपका मोबाइल रखा है टेबल पर और आप देखें कि ये किसी और का मोबाइल है। ये विपश्यना जो साधना की एक पद्धति है, उसमें मेरे कुछ मित्रों ने मुझे बताया कि अनुभव बताया जाता है कि ये लैपटॉप जो आपका है ये आप कल्पना करिए किसी और का है। आपकी दृष्टि बदलती है, आपका मोह टूटता है। मेरी गाड़ी किसने गिराया इस पर पत्थर, कौन बच्चे क्रिकेट खेल रहे थे। और अगर इन सबसे मुक्त होते हो आप तो बहुत सारा तनाव आपके मन से हटता है। ये अभी सिर्फ पढ़ी हुई बात बता रहा हूं।
जिन लोगों ने इसको किया है वो गहरे आनंद में डूबे हुए लोग रहे हैं, ऐसा भी मैंने पढ़ा है। तो अगर ये हम कर पाए तो ये पढ़ने से अलग जीवन में उतारने की बात होगी और आनंद से भरने की बात तो अवश्य ही होगी। बहुत धन्यवाद करता हूँ आपको, प्रणाम करता हूँ। बहुत सुंदर सूत्र दिए हैं आपने, बहुत सरलता से हमको समझाया है कि क्या ज्ञात है, क्या सुविज्ञात है। बहुत धन्यवाद आपको। अगले एपिसोड में एक और विषय लेकर फिर आपसे मुलाकात करेंगे। प्रणाम, नमस्कार।